जैहन बच्चों, PRS The Future Academy के डिजिटल प्लेट फॉर्म पे, मैं तक्सीर आमद, आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत करता हूं बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे exercise 3.3, और 3.3 को पढ़ने से पहले, उसका introduction है थोड़ा सा, उसको जान लेते हैं हम लोग, तो अगर introduction आप जाने रहेंगे, तो आपको ये exercise solve करने में बिल्कुल भी time नहीं लगेगा, जैसे आपने प्रशनावली, 3.1 को solve किया है, 3.2 को solve गया है, वैसे ये दम आसान है, तो देखें इसकी जो introduction पाट है, उसमें थोड़ी सी बात, बहुत सारी बाते तो आप जानते हैं, बस थोड़ी सी बाते add करेंगे हम, जैसे आप निर्देसांग जामती पढ़ रहे हैं, तो आपको एक कारती अतल अच्छे से पता है, ये है और ये यह, इसको 36 बोलते हैं और इसको उर्द्वारदर बोलते हैं, मतलब जो एक सच होता है, वो 36 होता है, और जो यह होता है, वो उर्द्वारदर होता है, ओके, आप ये भी पता है कि जो ये बिंदु होता है, इसको हम बोलते हैं मूल बिंदु, इस बिंदु को हम क् ठीक है चलिए यह हो गया हमारा मोल बिंदू अब यहां से आप क्या जा रहते हैं यह जो होता है इसको हम बोलते हैं पर्थम चतुर्थांस अभी तक जो हमने पीछी क्लास में बता दिये उसी की बात कर रहे हैं इसको बोलते हैं पर्थम चतुर्थांस इसको हम बोलते हैं और चतुर दास यह सारी बाते हो चुकी हैं लेकिन फिर भी एक टंग से रिवीजन भी हो रहा है और आप अच्छे जानते हैं जो मूल बिंद को निर्देसांक होते हैं उसका मान कितना होता है जीरो कामा जीरो यह से पॉइंट आपके दिमांग में रहने चाहिए कि जो मूल अभी गलती से यह को पहले और एक सच्छ को बाद में नहीं लिखेंगे यह निर्देसांक लिखने का तरीका है इसकी भी हम बात कर चुके हैं निर्देसांक लिखने का तरीका है अब यह भी जानते हैं जो एक सच्छ होता है इसको हम भुज बोलते हैं और जो यह होता है इ वो यह है कि यह पर्थम चतुर्थांस होता है और पर्थम चतुर्थांस में यह सारी वैलू किसमें है पॉजिट्व में है यह सारी वैलू पॉजिट्व में है और यह सारी वैलू किसमें है निगेट्व में है और यह सारी वैलू किसमें है निगेट्व में है मतलब यहां पर अगर कोई इस में मतलब यह दोनों की बीच में की बात कर रहे हैं यहां से इसकी हम बात कर रहे हैं इसकी ठीक है अगर यहां पर बना है तो हम इसकी बात कर रहे हैं इस पॉर्शन की इस पॉर्शन में अगर कोई भी बिंदू आएगा अब यहां बचिलने की बाद करें अगस्सान में प्रथम चॉत्रतास में रहेगा कि दोनों रहेगा कि दोनों निप्सक्राइब टो यह थे यहा difference और यहां का मृमान होगा और यहां का मान होगा यही निर्देसांग्गॉ जहां का कुछ भीमान ऑगा कैसा मОन मिलेगा पॉजिटीव मिलेगा क्योंकि यहां क कोई भीमान किस में रहेगा धनातमक में रहेगा अorn यहां से लंबो जो y h पर डालेंगे तो y h यह भी पूरा पॉजिट्व है तो यहां का कुछ भी जो मान मिलेगा वो भी किस में मिलेगा पॉजिट्व भी मिलेगा इसका मतलब जो प्रथम चतुर्थांस होगा उसमें एक साँ अच्छका विमान पॉजिट्व रहेगा और वाई अच्छका विमान भी पॉजिट्व रहेगा ये आपको सेखना है कि अगर आपको दे दे कि वह इतना दे दे कि प्लस प्लस या आपको ऐसे को संदेदे 2,3 किस चतुर्थांस को अंगित करता है या किस चतुर्थांस को बताता है दोनों value किसमें अब आप 2 और 3 से मतलब नहीं है अब यह पूछा है ना किस चतुर्थांस को बताता है किस चतुर्थांस को indicate करता है तो आपको इसके मान से मतलब नहीं रहेगा इसके चिन्न से मतलब रहेगा और दोनों का चिन्न जो है पॉजिटिव है इसका मतलब आप याद करिए जब दोनों को चिन्न पॉजिटिव है हमने क्या बताया है कि जब दोनों का चिन्न पॉजिटिव रहता है तो वो कौन से चतुर्थांस होता है, वो पहला चतुर्थांस होता है, आया समझ में, चलिए, अब दूसरे चतुर्थांस की बात करते हैं, अब इसकी अगर हम बात करें, तो हमेशा जो पहले लिखा जाता है, तो इस चतुर्थांस की बात करेंगे, तो देखी इस चतुर्थ अब एसे कोशन बन सकता है कि माईनस दो कॉमा फूर किस चतुर्थांस को दरसाता है तो भाया इसमें 2 और 400 कोई भी मतलब नहीं है आप इसके चिन्न को देखिए X अच्छ निगेटिव है और Y H पॉजिटिव है इसका मतलब अगर X अच्छ निगेटिव है और Y H पॉजिटिव है तो वो कौन से चत्रुथांस हो जाएगा? दूसरा चत्रुथांस रटने की ज़रूरत नहीं है समझने की ज़रूरत है कि कैसे यह आ रहा है अब हम बात करते हैं तीसरे चत्रुथांस की चलिए तीसरे चत्रुथांस मगर ध्यान से अब देखेंगे तो जो पहले X अच्छ का मान दिखा जाता है तो यहाँ पर देखें तो इसका मतलब जो तीसरा चतुर्थांस होगा उसमें x अच्छे का मान भी रिडात्मक होगा और y अच्छे का मान भी रिडात्मक होगा तो इसका मतलब जो तीसरा चतुर्थांस होगा वो माइनस कॉमा माइनस होगा अब कोशन बन सकता है आपसे कि माइनस 3 कॉमा माइनस 4 कि इस चतुर्थांस को बताता है तो दोनों निगेटिव में हैं इसका मतलब तीसरे चतुर्थांस को दिखाएगा समझ मैं रहा है ना अब हम बात करते हैं चौथे चतुर्थांस की अब यहां पर ध्यान से देखिए पहले आप X अच्छ कमान लेते हो तो यहाँ पर देखे इस चतुर्धांस में यह जो चतुर्धांस है यह चतुर्धांस इस लाइन और इस लाइन से मिलकर बना है तो इसका मतलब यह लाइन सारी की सारी positive होती है और यह X अच्छी की है तो इसका मतलब X कमान positive आएगा धनात् मतलब है उसका मतलब किस्में हो जाएगा kann kates2 का कि जिस्में हो जाएगा करेंद अगा अगर एक्स क्मान प automation झाल यह प्लेर हो जोगी अब यहां पर एक आप चीड्स समझ सकते अ कि अगर फोड़ा चुर्ण हो तो देखिए अगर x-command positive है x-command देखे यहाँ भी positive यहाँ भी positive इसका मतलब जो x-command positive होगा यह यह इधर होगा और इधर कौन से चोता है पहला और तीसरा होता है समझ मैं है तो जैसे ही आपको x-command positive मिल जाए आप यह समझ जाएंगे कि दूसरा और तीसरा तो हो ही नहीं सकता, बचता है पहला और चौथा, और पहला और चौथा में, पहले में दोनों पुलस रहते हैं, और चौथे में एक निगेटिव रहता है, तो अगर जैसे ही अगर ये देदेव, जैसे आपको देदेव, कि 3, माइनस 4 का चतुर्थांस बताओ, तो आप देख तो अब ऐसे हैं, और इसमें अगर द्यान से देखेंगे, तो पहला मान किसमें हैं, दोनों रिडात्मात में हैं, और जब पहला मान दोनों रिडात्मात में मिल जाएगा, इसका मतलब वो दूसरा और तीसरे चतुर्थांस में होगा, पहले और चतुर्थ में नहीं होगा, इसी ही चीज़े देंगी अब आपको दे देगा कोशन में कि माइनस 3,4 को माइनस 3,4 को ग्राफ पेपर पर निरूपित करिए या कार्तिय तल में निरूपित करिए तो ध्यान से देखिए माइनस 3,4 आप चलते हैं अच्छा इतना ही थोड़ा करते हैं अब कोशन इसी से रिलेटर्ड है कोशन लेकर वहाँ पर हम आपको अच्छे समझाते हैं इसका अगर स्क्रिंसाट लेना हो आप थोड़ा सा आपका रिवीजन भी है कुछ नहीं चीज़े ले सकते हैं फिर उसका कोशन भी बात करते हैं चली बच्छो कोशन नंबर फैला देखते हैं एक्सरसाइस 3.3 का देखें क्या है कि किस सतुर्थांस में माइनस 2,4 तीन कामा माइनस यह सब नंबर दिये गए हैं मतलब निर्दे सांग दिये गए हैं इस्थित है कार्ती तल पर इनका अस्थान निर करना है यह कार्ती तल है इसमें इनका अस्थान निर्दारन करके अपने उत्तर की सत्यापित भिकरना है कि जो अपने उत्तर निकाला यह सई की गलत तो पहले छे लिए हम लोग अच्छ बनाते हैं यह होता है हमारा x अच्छ माइनस 3 माइनस 4 और माइनस 5 यह हो गया उपर पॉजिट्व एक दो तीन चार और यहां पर हम 5 पाँच ले लेते हैं यहां पर माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 माइनस 4 और नीचे माइनस 5 ध्यान लखेगा अगर आप पहले बात अगर एक्जाम में पूछा जाएगा तो आपको ग्राफ पेपर दिया जाएगा अगर ग्राफ पेपर नहीं मिलता है in case और आपको कॉपिंग बनाना है तो इनके जो बीच की दूरी होगी वो समान रखिएगा इसकेल से ना आप करके जो बीच की दूरी यहां से यहां तक होगी वही यहां से यहां तक वही यहां से यहां तक और चारों दिसाम में वही दूरी होगी जो इतना होगी वो इधर भी होगा वो इधर भी होगा तो दूरी को कम जादा नहीं करना यहां पे तो कम जादा हो सकता है लेकिन आप कम जैदा मत करिएगा तो पहला point है दिया गया है minus 2 comma 4 पहले point के बात करें तो first point दिया गया है हमारा minus 2 comma 4 तो पहले हैं कि इनका अस्थान निर्धारन करना है अस्थान निर्धारन करना है तो आप इसमें देखें चिन भी दिये रहा है इसका मतलब पहले हमको चिन पता होना चाहिए तो इसका जो चिन होता है वो प्लस प्लस रहता है पहले चत्रुथांस का प्लस प्लस रहता है दूसरे चत्रुथांस का जो रहता है वो माइनस और प्लस रहता है जो तीसरे चतुर्थांस का रहता है वो दोनों माइनस माइनस में रहता है और जो चौथा रहता है वो एक प्लस में रहता है और दूसरा माइनस में रहता है ये चतुर्थांस रहते हैं प्लस और माइनस अब देखना है माइनस दो कामा चार तो पहले इसका अस्थान निर्धारन करते हैं ये इसकी बात करेंगे तो अगर यहां इसको हम बोलते हैं भूज ये जो पहला होता है वो होता है भूज और जो दूसरा होता है वो होता है कोटी या पहले को X अच्छे बोल सकते हैं दूसरे को Y अच्छे बोल सकते हैं तो यहाँ पर ध्यान से देखिए जो भूज है पहले आपको यही करना है धनात्मक है कि रडात्मक है यहाँ से पहले आपको यह देखना है कि धनात्मक है कि रडात्मक है जो भूज है वो कैसी है रिडात्मक है तो हम लिखेंगे भूज रिडात्मक पहले ही लिखेंगे भूज रिडात्मक है और कोटी कैसी है कोटी है आपकी धनात्मक सभी में पहले आपको यही करना है कि भूज कौन सी है कोटी कौन सी है अब इसकी हम बात कर लिए अब सत्यापन के लिए क्या कर देना इसको यहां पर निरूपित कर देना है तो माइनस दो कामा चार कहां पर आएगा ध्यान से देखिए तो माइनस दो की बात कर रहे हैं हम तो एक सच्च में कितना मान मतलब एक स कामान कितना होना चाहिए माइनस दो होना चाहिए तो एक स कामान माइनस दो कहां पर होगा इस दिसा में होगा तो यहाँ पर आगे हम ठीक है अब y कमान y कमान कितना है 4 है तो y कमान 4 है तो y कमान इधर जाएंगे 4 पॉजिटूम यह 4 है यहाँ पर है अब यह दोनों तो अलग अलग बिंदू है और हम जानते निर्देसांग किसी एक बिंदू का होता है तो इसका मतलब इसको उपर की तरफ बढ़ा दीजिए इसको क्या करेंगे उपर की तरफ बढ़ाएंगे और इसको यहाँ से बढ़ाएंगे तो जहाँ यह एक दूसरे को काटेंगे वही बिंदू हो जाएगा तो यह जो बिंदू होगा इस बिंदु का अगर हम नाम दे दे बिंदु a तो ये indicate करता है किसको minus 2 कामा 4 को, किसको indicate करता है, sorry, यहाँ पर minus 2 कामा 4 नहीं होगा यह देखिए यहाँ पर देखिए, x कितना है minus 2 है, तो x तो minus 2 जाएगा और y कामान कितना है 4 है लेंगे त है तो और इस इस से इसी प्रकार सम्हा लेंगे आइक़ा नहें इन क्या लेंगे माइनस दीन कॉमादो को जो दूसरा है जो दूसरा point हमारा है वो है हमारा 3,-1 और इसका पहले भूज और कोटी क्या है उसकी बात करेंगे तो इसकी जो भूज है इसकी भूज किसमे है धनातमक में है भूज इसकी किसमे है धनातमक में है और कोटी किसमे है कोटी इसकी रिडातमक में है अब इस कमान कितना है तो एक्स कमान तीन पोजिटीवड़ी स्व सब्सक्राइब और वाइज कमान कितना माइनस एक तो य किधर मैं इतर इतर एक… बिदो पर लेकिन भी जगों आध्यालागल है तो इनको कही एक जगह भी मिला दिज तो मिलाएंगे किया यह कए खीच दे और इसको एक सच के समानतर खीच दे जहां पर ये एक दूसरे को काटेंगे वही यह वाला बिन्दु का निर्दिसांग हो जाएगा तो यह किस बिन्दु पर काट रहें इस बिन्दु पर तो इसका नाम हम दे देते हैं बिन्दु B और इसका मान कितना है 3,1 अब द दूसरे पॉइंट के अगर बाद करें तो 3 पॉइंट दिया है –1,0 तो 3rd पोइंट इस – 1 – 1,0 अब इसका बाद करें तो इसकी भी भूज लिखेंगे तो इसकी जो घुज आएगी वह किस में है रिडात्मक में है तो इसकी जो भूज आएगी वह रिडात्मक और जो कोटी आएगी जो कोटी आएगी वो धना दूखाएगा अब देखना है इसको graph paper में अंकित करिए तो x का मान माइनस 1 तो x का जो मान आएगा वो redarkmat में है तो redarkmat किधर होता है तो एकस का मान इस तरफ होता है तो माइनस 1 पर पहुंचाएगे यह minus 1 पे हम पहुँच गया, अब y कमान कितना है? 0, तो y कमान 0 का क्या मतलब होगा? अब वही पर हम बोल दिये न, y कमान 0 कब होगा, एक सच पर y कमान 0 होगा, अभी अभी बताएं हैं, कि जो एक सच पर y कमान कितना होता है, 0 होता है, इसका मतलब y कमान 0 है, तो y इसी बिंदु पर होगा, y किस बिंदु पर होगा, इसी बिंदू पर होगा और जब ऐसी condition है न तो हम इनका million बिंदू कहोगा, यही million बिंदू हो जाएगा तो इसको की हम c बिंदू मानेंगे और इस बिंदू का निर्देसांग हो जाएगा –-1,0 ठीक है, अब यह देखिए-1 यहाँ पर है, और 0 यहां पर है, इसका मतलब ये भी कैसा है, सत्यापिते, क्योंकि 0 ना तो positive होता है ना तो negative होता है और इस बिंदु का निर्देसांख क्या होता है, 0,0 इसको हम बूलते हैं, मूल बिंदु O से denote करते हैं और इस बिंदु का निर्देसांख होता है, 0,0 चीन कि अब अगला पॉंट है एक कॉमा दो क्या है है core दो अब इसकी भी भुज ुखेंगे हम इसकी भूज यहाँ पर आएगा थीक है अब y का माल कितना है दो है तो y की तरब 2 जाएगे और positive में जाएगे तो positive में जाएगे तो ये वाला आएगा अब इन दोनों मिलेंगे कैसे तो क्या करना है जो y अच्छ है उसको x अच्छ के समानतर खीच दीजिए कुछ और x को y अच्छ के समानतर खीच ये तो y अच्छ के समानतर ये खीचेंगे और दोनों जिस बिंदु पर काटेंगे वही हो जाएगा इनका million window इस बिंदु को million window बोल देंगे तो अभी हमने a बता दिया है b बता दिया है, c बता दिया है इस बिंदु का नाम हम दे देते हैं d और इसका माना आएगा 1,2 सfund मैं है last बात करते है minus 3,5 की देखिए दिया है minus 3, minus 5 तो यहाँ पर देखिए भुज रिडात्मक में है भुज रिडात्मक है और QT-B किसमें है QT-B हमारी रिडात्मक है इसका मतलब दोनों रिडात्मक है ना अब इनका मान देखिए minus 3, minus 5 है , यहां पर आगये और यह, है ? क्वाइटे निची होता है यहां पर आता है तो इस बिंदु का जोटेनिट होगा-कप और तो क्या करिए, एक सच को YH के समांतर कर दिजिए, और ये जाहर सबात है को इस लिए नहीं करेंगे, यो इधर ही डी आएगा तो इसको यहाँ पर ऐसे कर दिजिए और इसको इस तरब करेंगे, तो जहाँ पर एक दूसरे को काड़ें यही बिंदू हो जाएगा तो A, B, C, D हो गया है इसके बिंदू का नाम देते हैं E और इसका निर्देसांग हो जाएगा माइनस 3, माइनस 5 तो आपको भूज और कोट ही बताना है पॉजिटिव है कि निगेटिव है फिर इसको क्या कर देना? ग्राफ पेपर अप्लाट कर देना है आपका अंसर कम्प्लेट बाना जाएगा स्क्रीन सॉट लीजे फिर इसका एक दूसरा क्योशन है उसकी बात करते है चलिए बच्चो एक्सरसाइज 3.3 का कोशन नंबर सेकंड की बात करते हैं अच्छों पर दूरी का उप्यूक तो एकक लेकर नीचे दिएगे बिंदू को तल पर आलेखित करना है आपके पास एक चार्ट दिया गया है इस चार्ट में X और Y के माल दिये गया है तो इसको क्या कर देना है? कारती तल पर निरूपित कर देना है इसलिए थोड़ा से इधर से देखिए ये लाइन Y है ये आपकी हो जाएगी X है ठीक है? इसकी नेमिंग कर लेते हैं ये होता है 0 मूल बिंद होता है जिसको 0,0 हम बोलते हैं ये होता है हमारा X है ये होता है हमारा Y है इस तरब जाने पर पॉजिटिव नमबर आते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 उपर जाने पर भी पॉजिटिव नमबर आते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 नीचे आने पर निगेटिव माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, माइनस 5, माइनस 6 इस तरब आने पर निगेटिव माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, माइनस 5, माइनस 6, और माइनस 7 करेें अब आपको क्या कर देना यहां से English का मतलब होता है एक माण इसका मतलब निर्देशांग में क्या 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 सामिल लाता है सपील होता है तो है elka कोडिनेट लेंगे एक सच का मान कितना लेंगे माइनस दो और यह का मान कितना लेंगे आठ लेंगे लेगें कि नहीं एक सच का मान माइनस दो तो यह का मान आठ फिर दूसरे में क्या लेंगे एक सच का मान कितना लेंगे माइनस एक लेंगे और यह का मान कितना लेंगे? 7 लेंगे, ये दोनों को साथ में, तीसरा इन दोनों को साथ में लेंगे, तो X सच कमान 0 हो जाएगा, और वाय च कमान माइनस 1 दसंबलो 2 5, इससे डरना नहीं है, दरन मत जाना ही, दसंबलो में दे दिया, तो उसको कैसे करेंगे? बहुत आसाने कर लेंगे, इसका 1 है और इसका 3 है, यहाँ सब 3 और माइनस 1 को साथ में लेंगे, 3 और माइनस 1 को, इतने बिंदूओं को हमको ग्राफ पेपर में प्लॉट करना है, तो ध्यान से देखी, क्या करेंगे, कैसे करेंगे? पहला दिया है माइनस 2 कामा 8, इसका मतलब x कामा कितना होगा, माइनस में होगा, और माइनस 2 होगा, तो x सब माइनस 2 इस तरफ होता है, तो माइनस 2 यहाँ पर पहुँच गे, y कमान कितना है? 8 है y कमान कितना है? 8 है तो y कमान 8 इधर जाना तो यहां हम 6 ही तक बनाए है तो 2 तक हमको और बनाना है तो 2 तक हम और बना ले यहां पर 7 कर लेते हैं और यहां पर 8 कर लेते हैं कर लिया x अच्छ कमान-2 मिल गया है yh का मान कितना मिल गया है 8 मिल गया यहाँ पर अब इन दोनों का million बिंदू कैसे होगा इसको जो है 8 yh को एक सच के parallel draw कर दीजिए तो draw करेंगे तो आपका ऐसे जाएगा और इसको yh के parallel draw करेंगे तो यह ऐसे जाएगा ठीक है इनका जो million बिंदू है वो यह बिंदू हो जाएगा इसी बिंदू का ने मतलब इस बिंदू का नाम हम अगर दे दे इस बिंदू का नाम हम दे दे a क्या दे दे a तो इसका निर्दे सांग जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा minus 2,8 ठीक है तल पर आलेखित करना था, तल पर हमने आलेखित कर दिया, दूसरा है माइनस एक कामा साथ, तो इसका विवतलब एक सच पर माइनस एक, तो एक सच पर माइनस एक यहाँ पर है, और यह पर कितना है साथ है, तो यह पर कितना है साथ है इस बिंदु पर, अब इन दोनों का मिले बी बिंदू इसको हम बोलेंगे बी बिंदू और जो इसका निर्देसान को जाएगा वो माइनस 1,7 होगा समझ बाग गया चलिए अब तीसरे बिंदू को लेते हैं तीसरा बिंदू ध्यान से 0,1.25 तो 1,7 कमान 0 है इसका मतलब 1,7 कमान कितना है जीरो तो यह एहीं पर रहेगा और उसे का मान कितना है ध्यान से इसकंट माइनस एक दस्मदोकार से इहां पर आफ है कि एक यहां पर आएंगे ग्राफ पेपर हो तो वहाँ पर छोटी छोटी लाइन आखिची रहती है थो एक बचेशा तो दसमलो दो पांच क्या बताता है एक बटे चार को बताता है एक बटे चार को बताता है इसका मतलब यह जो छोटी छोटी लाइने चार लाइने खिची होगी उसमें देखिए एक यहाँ खिची रहती है एक यहाँ दो तीन चार और पांचवी लाइन ये रहती है तो इसका मतलब ये है कि 1.5 का मतलब ये वाली लाइन होगी पहली वाली लाइन तो इसकी पहली वाली लाइन ये हमको मिल गया है और उसके बाद 0 तो 0 है तो इसको क्या कर देंगे इसका जो मिलन बिंदू होगा वो यही होगा, क्योंकि y h पर x कामान कितना दिया है, 0 दिया है, तो 0 हम उपर जा नहीं सकते हैं, इसका मतलब यह जो c बिंदू होगा, और इसके जो क्वाडिनेट होगे, वो होगा, 0,-1.25, ठीक है, आगे बात करते हैं, आगे दिया है क्या है, 1,3, तो x h पर 1 जाईए, x h एक यहाँ पर आगे, और y h पर कितना जाना है, 3 जाना है, तो y h पर आप कहां गया, 3 यहाँ पर चले गया, अब इन दो कहां पर मिलते हैं, यह देखना है हमको, तो इसको इधर, आप क्या करिए, लंबवत खीच दीजिए, और इसको इस तरफ लंबवत खीचेंगे, तो य यह इस बिंदू पर मिलेगा, जो इस बिंदू का निर्देसांग हो जाएगा, इसको d मानते हैं, और d का निर्देसांग क्या हो जाएगा, एक कॉमा तीन, तो एक कॉमा तीन हो गया, अब आगे बात करते हैं, तीन कॉमा माइनस एक की, तो x का मान कितना है, तीन है, तो x अ इधर आएगा यह इधर करेंगे तो ऐसे जाएगा और यह इस तरफ आएगा तो इनका मिलन मिन्द में विन्द हो गया उसका नाम अंगित कर देना आप कर देड़े हैं आपको जरूर समझ में आया होगा उमीद करते हैं तो आप आप लोग बताईए जाके कितना आप लोगों को समझ मा रहा है और जो बच्चे नय है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे क्योंकि इससे पहले जो एक्सरसाइज 3.1 है 3.2 है और उससे पहले जो एक्सरसाइज 1 है 2 है सारी की वीडियो आपके प्लेलिस्ट में आप आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगी तो बच्चो आज तक के लिए इतना ही हम कल से क्या करेंगे जो एक्सरसाइज आपकी चौथी है उसको हम स्टार्ट करेंगे थैंक्यो करेंगे उसके हैं